Hello friends, welcome to DNS classes. DNS classes में आपका स्वागत है। मैं Deepak Anand आज आप लोग को Previous year का क्वेश्चन जो कि ALGEBRA का क्वेश्चन होगा, ठीक है, ये आज मैं आपको करवाने वाला हूँ। ये इससे पहले मैंने part one, part two, part one, part two, part three करवा चुका हूँ ALGEBRA का, जो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से जाके देख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो Previous year में किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ है। ठीक है, जो भी जितना भी गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम, किसी में ना किसी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, ALGEBRA का ये आज पार्ट फोर है। चलिए करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। ठीक है, प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, जिससे आपको कोई भी कठिनाई होगी नहीं होगी और आप सभी कॉन्सेप्ट को कॉन्सेप्ट को समझ लीजिएगा। ठीक है, चलिए इस टाइप का क्वेश्चन आपने बहुत बार देखा होगा, बहुत डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है। इसमें हमने इसका एक बेसिक मेथड बताएंगे आपको, एक वैल्यू पुट मेथड है, वैल्यू पुट, ठीक है, जिससे वैल्यू पुट करके आप आंसर निकाल सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए करते हैं इस वीडियो को, करते हैं इस क्वेश्चन को। ठीक है, जैसे ए प्लस बी था तो हम इस दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे, यहाँ भी स्क्वायर कर देंगे, यहाँ भी स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, लिख देंगे A square plus B square plus कितना हो जाएगा, plus two A B equal to twenty five. ठीक है, हम लोग को यहाँ से कितना ए माइनस बी का वैल्यू निकालना है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए A square plus B square का वैल्यू हम लोग को थर्टीन दिया हुआ है। ठीक है, plus two A B, two A B equal to कितना हो जाएगा आपका, ये आ गया ट्वेंटी फाइव। ठीक है, यहाँ से two A B equal to कितना आएगा, इसमें से ही माइनस हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव माइनस ये होगा, कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। ठीक है, यहाँ तक इसको रखते हैं, ये ट्वेल्व आ गया। उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, जैसे हमको किसी ए माइनस बी का वैल्यू निकालना था, अब क्या करेंगे, ए माइनस बी का हम स्क्वायर करेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर करेंगे, ये आ जाएगा A square plus B square minus two A B. ठीक है, ये आ गया, तो ये कितना आ जाएगा, देखिए A square plus B square, यहाँ से हम लोग रख सकते हैं, इसका थर्टीन आ गया माइनस टू, ये ए टू ए बी का वैल्यू यहाँ से रख देंगे, ये टू ए बी का वैल्यू ट्वेल्व आ गया। ठीक है, डायरेक्ट यहाँ से ट्वेल्व आ गया। ओके, समझ गए, ये आ गया वन। ठीक है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये इधर से इधर जाएगा तो रूट आ जाएगा, तो वन है तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, A minus B equal to क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। ठीक है, इसका आंसर क्या आ गया, डी हो गया। समझ गए, कितना आसान है क्वेश्चन, बस ऐसे ही आपको करना है। बस ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आप लोग जानते थे, दो बार उसी को हमने यहाँ पर अप्लाई किया और आपका आंसर आ गया। समझ गए फ्रेंड्स। चलिए, इसका तो एक मेथड मैंने बेसिक से बताया, एक आपको मैं बता रहा हूँ जो आप तुरंत आंसर निकाल सकते हो, ये वैल्यू पुट मेथड होगा। ठीक है, इसमें देखिए इसका एक और मेथड है, value put method, value पुट मेथड, ठीक है। हिट एंड ट्रायल से हमको उसमें वैल्यू पुट करना है, ठीक है, हिट और ट्रायल से, ठीक है। चलिए देखते हैं कैसे होगा। देखिए आप लोग ये सोच सकते थे A plus B equal to five कब होगा। देखिए ए इक्वल टू हमने थ्री ले लिया और बी इक्वल टू जो बी है मेरा, बी इक्वल टू हम लोग कितना ले लिए, बी इक्वल टू टू ले लिए, ठीक है। A equal to three, B equal to two ले लिए। इसे हमको डायरेक्ट इसमें इसका भी देखते हैं यहाँ पे सेटिस्फाइड हो रहा है कि नहीं। देखिए थ्री का करेंगे तो नाइन आ जाएगा और इसका कितना आ जाएगा, टू का फोर आ जाएगा, ये थर्टीन आ गया। हम लोग का ये दोनों क्वेश्चन को सेटिस्फाइड कर रहा था। डायरेक्ट हम ए बी का वैल्यू निकालिए, ए का वैल्यू थ्री, बी का वैल्यू टू, तो इसका आंसर आ गया वन। देखिए कितना आंसर, कितना आसानी से आ गया इसका आंसर, ठीक है। वैल्यू पुट मेथड आपको बहुत ही पाँच सेकेंड चार सेकेंड में आपका आंसर ला दोगे, ठीक है। खाली इसमें थोड़ा सोचना पड़ेगा कि ये इसको कैसे हम सेटिस्फाइड करवाएंगे, और ये देखने से आपको पता चल ही जाएगा कि इसको स्क्वायर करेंगे, दोनों का स्क्वायर करके ऐड किया तो ये थर्टीन आ गया, दोनों को इक्वेशन को सेटिस्फाइड कर रहा था इसीलिए ए का वैल्यू थ्री आ गया, बी का वैल्यू टू आ गया, यहाँ रख दिए और ये आंसर आपका आ गया, ठीक है। समझ गए कितना आसानी से बन गया आपका क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आप बहुत जगह देखे होंगे, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे A square equal to B plus C है और उसके बाद है आपका B square equal to C plus A, C square equal to A plus B, तो कह रहा है इसका वैल्यू क्या होगा ये निकालना है, ठीक है फ्रेंड। हम इस टाइप का क्वेश्चन है तो हम लोग क्या करेंगे, पहले जैसे वन बाई ए है तो वन प्लस ए, तो इसको हम लोग क्या करेंगे तो वन बाई में इसको क्या लिख सकते हैं, वन प्लस ए हो गया, इसको प्लस ये हो गया वन बाई में वन प्लस बी हो गया, ये प्लस वन बाई में वन प्लस सी हो गया। इसी का हम लोग को क्या निकालना था, वैल्यू निकालना था, ओके। तो हम लोग क्या करेंगे इसमें देखिए ऊपर भी ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे, ऐसे डिवाइड दे देंगे। यहाँ क्या करेंगे, बी से मल्टीप्लाई करेंगे और बी से डिवाइड दे देंगे, ठीक है। बी से मल्टीप्लाई करेंगे, बी से डिवाइड दे देंगे। यहाँ भी सी से मल्टीप्लाई करेंगे, सी से डिवाइड दे देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं अब कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ए बाय में ए प्लस ए स्क्वायर आ गया, ये आ गया बी बाय में बी प्लस बी स्क्वायर आ गया, प्लस ये आ जाएगा सी बाय में सी प्लस सी स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ गए होंगे। अब क्या करेंगे, अब इसको क्या करना है कि हमको सबका वैल्यू पुट कर देता है। देखिए यहाँ से ए स्क्वायर का वैल्यू बी प्लस सी दिया हुआ, ठीक है। चलिए हम लोग पुट करके देखते हैं, ठीक है। यहाँ से देखिए, यहाँ से मैं सॉल्व कर रहा हूँ, थोड़ा स्पेस कम है, ठीक है। ये आ जाएगा ए बाय में, ये आ जाएगा A plus B plus C, B by में A plus B plus C, आ जाएगा सी बाय में A plus B plus C, ठीक है। तो ये आ गया आपका, देखिए डिनोमिनेटर में सबसे में तो क्या हो जाएगा ए प्लस B plus C by में A plus B plus C, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो इसका आंसर कितना आ गया, वन आ गया, इसका आंसर वन आ गया। ठीक है फ्रेंड्स, समझ के कितना आसान क्वेश्चन था। बस इसमें यही ट्रिक था कि हमको उस इस फॉर्म में बनाना था, जैसे ए स्क्वायर इस फॉर्म में लाए, ए वाई में इसको ए से मल्टीप्लाई करेंगे, ए से डिवाइड करेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ा इस इक्वेशन पे, और मेरा काम भी हो गया। देखिए ए से multi A divide by A plus A square हो गया, तो यहाँ ए स्क्वायर का वैल्यू हम लोग को पता था, तो यहाँ से रख दिए बी प्लस सी। ठीक है, उसके बाद क्या किया बी स्क्वायर, बी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पता था तो हमने बी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ रख दिया। ठीक है, उसके बाद सी स्क्वायर का वैल्यू पता था, हमने सी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पे रख दिया। ठीक है, ये डिनोमिनेटर सबका सेम आ गया, तो नोमिनेटर क्या होता, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर सब आपस में ऐड हो गया, divided by A plus B plus C, दोनों क्रॉस हो गया, तो वन इसका आंसर आ गया। समझ गए फ्रेंड्स? ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखिए, आपका कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं छूटेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है ALGEBRA का, बस आपको थोड़ा ट्रिक समझने का ज़रूरत है कि कैसे हम उसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आपको कह रहा है कि if y plus one by z equal to one है, x plus one by equal to one है, तो एक्स बाई जेड का, का मान क्या होगा, एक्स बाई जेड का वैल्यू क्या होगा वो निकालना है। ठीक है, इसके देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसको इस, इस, इस टाइप से सॉल्व करेंगे। पहले हम क्या यहाँ से क्या करेंगे, जेड का वैल्यू निकाल लेंगे। देखिए one by z equal to क्या लिख सकते हैं, one by z equal to ये आपका आ गया वन माइनस वाई आ गया। हमको जेड का वैल्यू चाहिए, जेड इक्वल टू क्या आ जाएगा, वन बाय में वन माइनस वाई हो गया, यहाँ से निकालिए वन माइनस वाई, ये जेड का वैल्यू हो गया। ठीक है, इस इक्वेशन से देखिए हम क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू निकाल लेते हैं। एक्स का वैल्यू निकालेंगे, एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, one minus one by y आ जाएगा। ठीक है, अब हम लोग को किस चीज़ का वैल्यू निकालना था, हम लोग को निकालना था x into y into z. ठीक है, तीनों को मल्टीप्लाई करना है। देखिए हम लोग एक्स का वैल्यू निकालें वन माइनस वन बाय में वाई। ठीक है, और ये देखिए इसका क्या वैल्यू निकालें हम लोग, वाई जेड का वैल्यू निकालें वन बाय में one minus one minus y. Okay, समझ गए, और ये आपका वाई वाई ही है, समझ गए। चलिए देखते हैं इसको कैसे होगा। जैसे इसको हम लोग आगे सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या इसको लिख सकते हैं, ये y minus one by में वाई हो गया, इसको मल्टीप्लाई करना है वन बाय में वन माइनस वाई और ये वाई हो गया। ठीक है, देखिए अब ये ये कैंसिल हो जाएगा, ये इससे से कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, इसका कितना आंसर आ गया, वन इसका आंसर आ गया। समझ गए कितना इजी है क्वेश्चन।
कितना इजी है। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ माइनस वन कॉमन तो लेना था ना हम लोग को, माइनस वन यहाँ से कॉमन लेंगे तो one minus y, y minus one है तो यहाँ से माइनस वन कॉमन ले लेंगे यहाँ पे। एक सेकेंड, वो छूट गया था। जैसे ये जो था ना, ये है वाई माइनस वन है, वन माइनस वाई है, तो यहाँ से एक कॉमन ले लेंगे, वाई प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस वन आ गया आपका, माइनस वन आपका आंसर आ गया। इसका आंसर माइनस वन कौन सा है, बी, इसका आंसर हो गया आपका। समझ गए, इसमें कुछ नहीं करना था। हमने पहले यहाँ से जो इक्वेशन दिया हुआ था वहाँ से हमने जेड का वैल्यू निकाल लिया, ठीक है, यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल लिया, ठीक है। जेड और एक्स का वैल्यू निकाल के हम लोग एक्स वाई जेड में एक्स जेड का वैल्यू रख दिए यहाँ से। तो यहाँ फिर मैंने देखा इस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है, तो उसके बाद हमको वन में वाई माइनस वन चाहिए था, इसमें से माइनस वन कॉमन ले लिए, ठीक है। तो ये ये यहाँ से यहाँ कैंसिल हो गया, ये यहाँ से यहाँ कैंसिल हो गया, इसका आंसर माइनस वन आ गया, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए इस टाइप का क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है, ठीक है, आप लोग ध्यान से देखिएगा, ठीक है। जैसे पहले इसमें क्या करेंगे हम लोग, इससे पहले ऊपर में टू कॉमन ले लिए, ठीक है, टू कॉमन ले लिए, तो टू कॉमन ले लिए तो यहाँ कितना बचा, एक्स टू द पावर, ये बचेगा आपका x to the power four, ठीक है, और माइनस एटी वन, ठीक है, इतना समझ गए, एटी वन। तो यहाँ से पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है, ऊपर वाले को सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व कर कर लेते हैं, कितना आता है देखिए, ये एक्स टू द पावर, इसको two into x to the power four को क्या लिख सकते हैं, एक्स एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर ये लिख सकते हैं, प्लस ये नाइन का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से क्या हो गया आपका टू इंटू, इसको देखिए ए प्लस बी का आप A square minus B square का वैल्यू जानते होंगे क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ठीक है, ये तो आपको याद ही होगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है, ठीक है फ्रेंड। उसी पे इसको हम लोग ब्रेक करेंगे, उसी पे उसको ब्रेक करेंगे। चलिए देखते हैं, ये आ गया टू, टू तो मल्टीप्लाई में ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर, ये प्लस नाइन और एक आ जाएगा x square, x square minus nine, ठीक है, ये दोनों आ गए यहाँ से। उसके बाद देखिए ये फिर से स्क्वायर में टूट जाएगा, ए प्लस बी जो भी बताए थे फॉर्मूला उस पर, ये कितना आ जाएगा आपका, ये आ गया टू इंटू X square plus nine, okay, और इसको तोड़ेंगे तो एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस थ्री हो जाएगा। समझ गए? इसका करेंगे थ्री का स्क्वायर हो जाएगा ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो ये आ गया। इसका पूरा ऊपर में जो था टू एक्स स्क्वायर प्लस इसका वैल्यू हम लोग यहाँ से निकाल लिए। अब क्या करेंगे, देखिए ये दोनों को आपस में डिवाइड देना है, समझ गए? इसका वैल्यू देखिए ये इतना आ गया था, ओके। अब दोनों को हम लोग क्या करेंगे, ये मल्टीप्लाई में इसी के साथ, ये मल्टीप्लाई में इसी के साथ, ठीक है। अब देखिए क्या करना है हमको, ये तो आप लोग समझ गए होंगे, यहाँ तक आप समझ गए होंगे, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए अब देखते हैं, अब देखते हैं जो इसका जो हम लोग वैल्यू निकालें वो आपका आ गया, जो वैल्यू निकाले तो कितना आ गया, ये आ गया two into x square plus nine और एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस थ्री, ओके, समझ गए। देखिए अब डिवाइडेड में जो है उसको करेंगे, ठीक है। डिवाइडेड में क्या दिया हुआ आपका, डिवाइडेड में दिया हुआ, डिवाइडेड में एक्स स्क्वायर प्लस नाइन और इसमें देखिए टू कॉमन ले लेंगे, टू कॉमन ले लिए तो कितना आ जाएगा ये एक्स एक्स माइनस थ्री, समझ गए। यहाँ से कितना आ गया एक्स माइनस थ्री, ओके। अब क्या करना है हमको, अब बस कुछ नहीं करना है, जो वैल्यू दिया हुआ उसको हम लोग क्या करेंगे, कैंसिल आउट करके उसका आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ से यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से ये टू यहाँ से कैंसिल हो गया और ये x minus three x minus three यहाँ से कैंसिल हो गया, इसका आंसर आ गया एक्स प्लस थ्री। समझ गए फ्रेंड्स, कितना इजी था। बस A square minus B square का आपने फार्मूला जानते थे, उसी से उसको ब्रेक किए, दो बार वो ब्रेक हुआ क्योंकि x to the power four था, और उसी से हम लोग क्या करें उसका ब्रेक करके ये आंसर आ गया इधर से, और डिनोमिनेटर में जो था उसको मैंने यहाँ पे लिख दिया और दोनों को सॉल्व कर दिया, तो इसका आंसर कितना आ गया एक्स प्लस थ्री इसका आंसर आ गया। समझ गए फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, ठीक है। इस इस वीडियो को आप प्लीज़ लास्ट तक देखना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जैसे इस टाइप का क्वेश्चन आप बहुत सारे एग्जाम में देखे होंगे, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं ये कैसे बनेगा। जैसे x इक्वल टू सिक्सटीन दिया हुआ कह रहा है x to the power four minus seventeen x cube plus seventeen x square minus seventy x plus seven seventeen equal to क्या होगा, इसका हम लोग को वैल्यू निकालना है, ठीक है फ्रेंड्स। आप लोग जानते हो आप लोग जानते हैं कि x इक्वल टू सिक्सटीन है तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, x minus sixteen equal to zero, ये लिख सकते हैं हम लोग, इसी का अप्लाई इसमें करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं कैसे हम इसको सॉल्व करते हैं। ओके फ्रेंड्स, आप लोग समझ जाइएगा, बहुत ईजी इजी प्रोसेस है। ठीक है, जैसे x to the power four है, इसको लिख दिए, और देखिए माइनस इसको इस टाइप का लिख सकते हैं, sixteen sixteen x cube sixteen x cube plus plus sorry minus में sixteen x cube sixteen x cube minus minus x cube. ठीक है, इस टाइप से हम लोग लिख सकते हैं इसको। ठीक है, इस टाइप से हम लोग इसे लिख सकते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, देखिए ये आ गया सेवनटीन एक्स स्क्वायर, इसमें देखेंगे इसको क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, ठीक है, sixteen x square plus x square, ये कोई फर्क इस पर नहीं पड़ेगा, सेम ही आ गया। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद क्या करना है हमको, उसके बाद फिर ये माइनस सेवनटीन है, ठीक है, इसको किस टाइप से लिख सकते हैं, minus sixteen x minus x, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसे लिखो चाहे उसे लिखो। उसके बाद फिर सेवनटीन को क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन प्लस वन। ठीक है, अब देखिए इस दोनों में से हम लोग क्या करेंगे, एक्स एक्स क्यूब कॉमन ले लेंगे, इस दोनों में से हम लोग एक्स क्यूब कॉमन ले लेंगे, एक्स क्यूब कॉमन लिए, ये क्या आ गया, x square sorry x minus sixteen आ गया, एक्स माइनस सिक्सटीन आ जाएगा, आएगा कि नहीं, एक्स माइनस सिक्सटीन। उसके बाद क्या करेंगे, देखिए यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आ गए हम लोग, यहाँ से minus x minus x square common ले लेंगे, यहाँ से माइनस एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे, ये कितना बच गया आपका, बच जाएगा ये एक्स स्क्वायर लिए तो एक्स बच जाएगा, ये माइनस में आ जाएगा, माइनस सिक्सटीन आ गया। ठीक है, इतना दूर हो गया। फिर इसमें से क्या करेंगे, एक्स कॉमन ले लेंगे, प्लस एक्स कॉमन ले लेंगे, देखिए ये कितना हो गया, एक्स माइनस सिक्सटीन हो गया। ओके, फिर इसमें से भी हम लोग क्या करेंगे, माइनस कॉमन ले लेंगे, एक्स ये आ गया, माइनस कॉमन लिए तो एक सेकेंड, इसमें से माइनस कॉमन ले लिए, ठीक है, ये आ गया आपका, आपका कितना आ जाएगा, ये ये आ जाएगा x x minus x minus sixteen, कितना आ जाएगा ये, x minus sixteen, x minus sixteen, यहाँ से माइनस कॉमन लिए, ये प्लस वन बाहर आ जाएगा। ठीक है, समझ गए। देखिए इसका value x minus sixteen equal to zero है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग क्या करेंगे, जो भी है यहाँ पे ये इसके साथ मल्टीपल में तो ये भी जीरो बना देगा, ये भी जीरो बना देगा, ठीक है, ये भी जीरो बना देगा, ये भी जीरो हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना आ गया वन, इसका आंसर कितना आ गया वन। ये इस टाइप का क्वेश्चन बहुत ही ईजी होता है, बस आप लोग को थोड़ा सा समझना है कि कैसे इसे हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग समझ गए होंगे, बहुत ही ईजी क्वेश्चन आता है। इस टाइप का क्वेश्चन आपने बहुत सारे एग्जाम में देखेंगे, देखे देखे होंगे कि इस टाइप का क्वेश्चन हमेशा कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछा ही जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन इससे पहले जो क्वेश्चन किए थे उसी पैटर्न पे है। ठीक है फ्रेंड्स, यदि वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए देखिए इसको इस फॉर्म में हम लिखना है x minus twelve equal to zero, ये लिख सकते हैं, लिख सकते हैं इसको। उसके बाद क्या करेंगे, जैसे ये था इसको हमको ब्रेक करना है इस इस फॉर्म में, ये एक्स टू, इसको क्या लिख सकते हैं, x to the power four, ठीक है, plus minus twelve x square, ठीक है, माइनस सॉरी एक्स क्यू है ना, x cube minus x cube plus इसको क्या लिख सकते हैं, twelve x square plus three x square minus twelve x minus x plus twelve plus one. ठीक है, इस टाइप से इसको हमने ब्रेक कर दिया। ओके, क्योंकि हमको x minus twelve इस का फॉर्म में लाना है, जब ये पुट करेंगे तो इसका वैल्यू जीरो होगा। ये सिंप्लीफिकेशन का ट्रिक है, ठीक है। इसमें से एक्स क्यूब कॉमन ले लिए, क्या आ जाएगा एक्स माइनस ट्वेल्व, इसमें से क्या करना है माइनस एक्स स्क्वायर कॉमन लेना है, एक्स माइनस ट्वेल्व हो गया। ठीक है, इसमें से क्या करना है, इसको अभी रहने दीजिए। ठीक है, हम लोग यहाँ देखते हैं, इसमें से इसमें से क्या करेंगे, इसको इसी तरह हम लोग उतार दे रहे हैं, three x square minus twelve x. ठीक है, इसमें से देखिए हम लोग माइनस, इसमें से माइनस कॉमन लेंगे तो ये कितना आ गया एक्स, एक्स माइनस ट्वेल्व, ठीक है, ये प्लस वन। ओके, आप लोग जानते हैं, आप लोग जानते हैं कि इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब हम हमारे पास ये दोनों बचा। ठीक है, देखिए थ्री एक्स स्क्वायर, ये थ्री एक्स स्क्वायर का वैल्यू कितना आ जाएगा वन फोर फोर। ठीक है, एक्स का कितना बारह है तो बारह रख दिए, माइनस बारह इंटू बारह। ठीक है, ये कितना आ जाएगा ये आ जाएगा आपका वन फोर फोर, इसको करेंगे one four four into three किए तो कितना आ गया फोर थर्टी टू में माइनस कर देंगे वन फोर फोर, कितना आ जाएगा ये टू, इसका वैल्यू कितना आ गया आपका, इसका टोटल का वैल्यू आ गया two two eighty eight, two eighty eight में एक जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा टू एटी नाइन, कितना आ जाएगा इसमें टू एटी नाइन। समझ गए फ्रेंड्स, ये कितना इजी था, बस कुछ नहीं करना था, बस हमको इस इस फॉर्म में करना था कि जिससे कि x minus twelve equal to zero हो जाए, उस फॉर्म में निकालना था। इसका आंसर कहाँ पे दिया हुआ है, बी दिया हुआ, ये आपका ये सॉल्यूशन हो गया। ठीक है फ्रेंड, समझ गए होंगे। इसे यदि आपको नहीं समझेंगे तो फिर से इस वीडियो को देख लीजिएगा, सब कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। यदि यदि ये क्लास आपको अच्छा लगा हो तो इसे क्या करना है, आपको लाइक करना है, ठीक है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन पे आपको क्लिक कर देना है, जिससे आपको जो भी कोई भी वीडियो हम लोग अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Thank you.